Hello friends, I am Rachna, welcome back my YouTube channel. आज हम आपके लिए बहुत ही सुंदर गाउन लेकर आए हैं और इस गाउन को बनाने के लिए मैंने एक साड़ी ली है। ये साड़ी मेरी ऐसे ही रखी हुई थी तो मैंने सोचा इसमें से आज मैं एक गाउन डिज़ाइन करूँ और ये बहुत ही सुंदर गाउन है। जो हमारा ये पल्लू है, इसके वर्क को हमें देखते हुए इसे कट करना है। तो चलिए मैं पहले आपको साड़ी कट करना बता रही हूँ किस तरीके से हमें इस साड़ी को कट करना है। सबसे पहले हमें वन मीटर के करीब पल्लू को कट करना है, जिसमें से हम ये गाउन है इसे डिज़ाइन करेंगे। तो यहाँ पे मैं पल्लू को कट कर रही हूँ। इस पल्लू से मैं गाउन को डिज़ाइन करूँगी। तो यहाँ पे मैंने वन मीटर के करीब इस पल्लू को कट किया है। इसके बाद अब हमें टॉप पार्ट के लिए कपड़ा कट करना है। तो यहाँ पे हमें साड़ी में से हम टॉप पार्ट के लिए कपड़ा कट कर रहे हैं, तो ये हम वर्क में से ही कर रहे हैं। यहाँ ट्वेंटी फोर इंच मैं इसकी चौड़ाई रख रही हूँ। तो मैं इसे ऐसे फोल्ड करूँगी तो ये ट्वेल्व इंच होगी। तो जितना मुझे टॉप पार्ट के लिए कपड़ा चाहिए मैं उतना कट कर रही हूँ। आप अपने मेज़रमेंट के अनुसार कट करें। तो यहाँ पे मैंने ट्वेंटी फोर चौबीस इंच मैंने टॉप पार्ट के लिए कपड़ा कट किया है। इसके बाद अब हमें skirt के पर्दे कट करने हैं। तो उसके लिए मैंने साड़ी को चौड़ाई में फ़ोल्ड कर लिया है और मैं इसकी लेंथ ले रही हूँ थर्टी नाइन इंच। जो ये पर्दे होंगे सिल के तैयार थर्टी एट इंच के होंगे, अड़तीस इंच के पर्दे सिल के तैयार होंगे। तो मैंने एक इंच इसमें सिलाई के लिए ऐड किया है। तो यहाँ पे मैं जो लेंथ ले रही हूँ वो थर्टी नाइन इंच ले रही हूँ और ऐसे मुझे निशान लगा के लाइन खींच के इस पर्दे को कट करना है। तो यहाँ पे मैं इसे कट करूँगी। अब मैं आपको एक बार और बता रही हूँ, जो हमारे पर्दे हैं वो थर्टी एट इंच के सिल के तैयार होंगे और वन इंच मैंने इसमें सिलाई के लिए ऐड किया है। और जो हमारा टॉप पार्ट होगा वो सोलह इंच का सिल के तैयार होगा और वन इंच हमने मार्जिन के लिए ऐड किया है सिलाई के लिए। जो हमारा गाउन है टोटल फिफ्टी फोर इंच का सिल के तैयार होगा, चौवन इंच का हमारा ये गाउन सिल के तैयार होगा। तो हमने जो इसकी लेंथ ली है skirt पार्ट की, वो हमने थर्टी एट इंच ली है। वन इंच हमने सिलाई के लिए ऐड किया है। टॉप पार्ट की जो हम लेंथ लेंगे सिक्सटीन इंच लेंगे और वन इंच यहाँ पे भी हम सिलाई के लिए ऐड करेंगे, फिफ्टी फोर इंच का होगा। तो हमने लेंथ थर्टी नाइन इंच ली है और चौड़ाई इसकी फोर मीटर है। और अब हम इसे कट कर रहे हैं। ध्यान रखें इसकी चौड़ाई फोर मीटर है, वो मैंने इसे फोल्ड करके रखा हुआ है।
और इसकी चौड़ाई फोर मीटर है। इसके बाद हम इसे साइड से भी कट करेंगे। ये हमें टू पर्दे कट करने हैं, एक हमारा बैक का पर्दा होगा और दूसरा फ्रंट का। तो हमें इसे सेंटर से भी कट करना है। टू मीटर हमारे फ्रंट के पर्दे के लिए है और टू मीटर ही हमारे बैक के पर्दे के लिए है। और लेंथ हमारी दोनों पर्दों की ही थर्टी नाइन इंच है, उनतालीस इंच हमारी ये लेंथ है। अब इसके बाद अब हम ड्राफ्टिंग करना बता रहे हैं। हमें ये पर्दा लेना है जो हमने चौबीस इंच लिया था और एक बार तो ये ऐसे फोल्ड है ही है, दोबारा से हमें इसे ऐसे फोल्ड करना है तो हमें कपड़े को फुल लेयर में फोल्ड करना है। इसके बाद जो मैं इसकी लेंथ ले रही हूँ, फिक्स तो सोलह इंच है और वन इंच मैं सिलाई के लिए ऐड कर रही हूँ। तो टॉप पार्ट की जो लेंथ है वो मैं सत्रह इंच ले रही हूँ। सोलह इंच हमारा फिक्स रहेगा सिल के तैयार, वन इंच हमने इसमें सिलाई के लिए लिया है। तो मैं इसकी लेंथ सेवनटीन इंच ले रही हूँ। इसके बाद जो हमारा ये साइड से कपड़ा है इसकी आप बाजू भी बना सकती हैं। अब यहाँ पे मैं शोल्डर की मार्किंग कर रही हूँ। शोल्डर की जो मैं चौड़ाई है वो मैं सेवन इंच ले रही हूँ।
तो हमें यहाँ पे सेवन इंच पे एक मार्क करना है। इसके बाद हमें आर्म होल्स की लेंथ लेनी है, वो भी मैं सेवन इंच ही ले रही हूँ और लाइन को हमें खींचना है। और यहाँ पे हमें चौड़ाई का फोर्थ लेना है, तो मैं यहाँ पे टेन इंच ले रही हूँ। और मार्जिन के लिए मैं डेढ़ इंच कपड़ा ऐड कर रही हूँ। इसके बाद जो भी वेस्ट हो आपकी कमर, उसका भी आप फोर्थ लें। और मैं यहाँ पे नाइन इंच ले रही हूँ और डेढ़ इंच मैं मार्जिन के लिए ऐड कर रही हूँ। और इन लाइनों को हमें आर्म होल्स की तरफ मिलाना है।
इसके बाद अब हमें आर्म होल्स की मार्किंग करनी है। तो आर्म होल्स की लेंथ सेवन इंच है, तो सेवन इंच का हाफ हुआ थ्री पॉइंट फाइव इंच पे हमने एक मार्क किया है। यहाँ से हमें डेढ़ इंच लेना है और ऐसे हमें इसकी गोलाई करनी है। ये हमारे बैक आर्म होल्स की मार्किंग होती है। जो मार्क हमने थ्री पॉइंट फाइव इंच पे किया है, हाफ इंच हमें गले की तरफ करना है और हाफ इंच ही हमें यहाँ से लेना है और ऊपर से हमें इसे ऐसे मिलाना है और फिर हमें इसकी गोलाई करनी है। तो ये हमारे फ्रंट के आर्म होल्स होते हैं। इसके बाद हमें गले की मार्किंग करनी है। गले की चौड़ाई मैं थ्री पॉइंट फाइव इंच ले रही हूँ और लेंथ मैं यहाँ पे फोर इंच ले रही हूँ और ऐसे हमें एक बॉक्स बनाना है और हाफ इंच पे हमें इसकी गोलाई करनी है। तो यहाँ हम हाफ इंच पे इसकी गोलाई कर रहे हैं। इसके बाद एक निशान हम आर्म होल्स की तरफ लगाएंगे, वो हम हाफ इंच पे लगाएंगे और गले की तरफ हम इसे ऐसे तिरछा करेंगे।
और जो हमारा ये टॉप पार्ट है, इसकी जो ड्राफ्टिंग है वो हमने कंप्लीट कर ली है। इसके बाद हम आपको इसे कट करना बता रहे हैं। सबसे पहले हम गले कट कर रहे हैं, तो हम साथ में ही दोनों गले कट करेंगे। इसके बाद शोल्डर की तरफ से कट करेंगे, फिर हमें बैक आर्म होल्स की cutting करनी है, फिर हमें इसे साइड से कट करना है। इसके बाद हमें एक पर्दे को अलग करना है, जो हमारा बैक पर्दा होगा उसे हमें अलग करना है और फ्रंट पर्दे को हमें अच्छे से फोल्ड करना है और फ्रंट आर्म होल्स की अब हमें cutting करनी है। तो यहाँ हमें फ्रंट आर्म होल्स की cutting करनी है। ये जो हमारे फ्रंट आर्म होल्स हैं इनकी भी cutting हमने कर ली है। तो हमने जो ये पर्दे हैं टॉप पार्ट के, ये हमने कट कर लिए हैं। इसके बाद अब जो हम डिज़ाइन करेंगे उसके लिए हमें ये पल्लू लेना है और इस पल्लू को हमें सिंगल रखना है और इसकी लेंथ हमारी 40 इंच है। इस पर्दे की लेंथ हमने 40 इंच ली है। इसके बाद इंची टेप को हमें ऐसे कोने पर रखना है और इसे हमें ऐसे तिरछा करना है और तब हमें इसकी लेंथ 40 इंच लेनी है। इसके बाद फिर हमें टॉप पार्ट को रखना है। हमें इसे उतना ही तिरछा करना है ताकि जो हमारा टॉप पार्ट है इधर की साइड में आ सके। तो हमने 40 इंच पर इस टॉप पार्ट को रखा है और हमने मार्किंग की है
और ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि जो हमारा वर्क है वो तिरछा आ सके और सुंदर लगे देखने में। और जो हमारी ये लेंथ है ये 40 इंच है, दूसरी तरफ की लेंथ हमारी 20 इंच है, हाफ है। और ऐसे ही हमें इसे कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसे कट कर लिया है और इसके बाद मैं आपको इसे सीधा करके दिखाती हूँ। ऐसे हमें इसे सीधा करना है, ये ऐसे आएगा। इस गाउन की जो cutting है वो कंप्लीट हो गई है। मैं आपको इसे रख के दिखा रही हूँ, इसकी लुक बहुत ही सुंदर आई है। अब मैं आपको इसे सिलना बताती हूँ। सबसे पहले हमें ये टॉप वाला पर्दा लेना है। अब हमें जो skirt वाला पर्दा है वो लेना है और उसमें हमें बड़े नंबर से सिलाई लगानी है। यहाँ हम चौड़ाई में बड़े नंबर से सिलाई लगा रहे हैं। ध्यान रखें ये सिलाई हमें चौड़ाई में लगानी है, लेंथ में हम ये सिलाई नहीं लगा रहे हैं। तो यहाँ पे हम बड़े नंबर से सिलाई लगाएंगे और धागा खींचकर हमें इसे वेस्ट के अकॉर्डिंग करना है। तो यहाँ पर बहुत सारी प्लेट्स आ जाएंगी, तो हमें इसे खींचकर कमर के अनुसार कर लेना है इस skirt वाले पर्दे को। और इसके बाद इस पर्दे को हमें सीधा रखना है और इसके ऊपर हमें टॉप वाले पर्दे को हमें इसके ऊपर ऐसे उल्टा रखना है और सिलाई लगानी है यहाँ पे। तो यहाँ पे हम ऐसे प्लेट्सों को देखते हुए ये सिलाई लगाएँगे और इन्हें हमें अच्छे से करते हुए सिलाई लगानी है। यहाँ पे मैंने ये सिलाई लगा ली है। इसके बाद अब हमें इसे ऐसे सीधा करना है और हमें ये डिज़ाइन वाला पर्दा लेना है। इसे हमें इसके ऊपर ऐसे अच्छे से रखना है और पिनअप कर लेना है। पिनअप करने के बाद शोल्डर की तरफ, गले की तरफ और साइड में हमें सिलाई लगानी है। यहाँ आप चारों तरफ इसमें सिलाई लगा लें और सिलाई लगाने के बाद आप गले को भी बना लें। तो यहाँ पे मैंने इसके चारों तरफ सिलाई लगा ली है और सिलाई लगाने के बाद हम गले को बनाएंगे। गला बनाना मैं आपको नहीं बताऊंगी क्योंकि मैंने चैनल पर पहले से ही वीडियो अपलोड कर रखी है, वहाँ मैंने गला बनाना आपको बता रखा है। तो यहाँ मैंने गला भी बना लिया है। इसके बाद हमें इस पर्दे को ऐसे सीधा रखना है। अब हमें बैक पर्दा लेना है। तो यहाँ पे मैंने बैक पर्दे में सेम ऐसे ही प्लेट्स भरी थी और इसके बाद गले को बनाया था। बस हमें इसमें इतना ही काम करना था। तो बैक पर्दा मैंने पहले से ही तैयार कर लिया है। इसके बाद बैक पर्दे को हमें इसके ऊपर ऐसे उल्टा रखना है और शोल्डर की तरफ सिलाई लगानी है। इसके बाद यदि आर्म होल्स पर आप पाइपिंग रखना चाहती हैं तो वो भी रख लें, यदि बाजू लगाना चाहती हैं तो बाजू भी लगा सकती हैं और साइड में आप सिलाई लगा लें। ये सब मैं आपको इसलिए नहीं बता रही हूँ क्योंकि मैंने बहुत सारी वीडियो में सारी सिलाई दिखा रखी है। मैंने आर्म होल्स पर भी सिलाई लगा ली है पाइपिंग लगा के, और साइड में भी सिलाई लगा ली है और इसकी लुक बहुत ही प्यारी आई है सिलने के बाद, आप देख सकती हैं। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके भी बताएं। धन्यवाद।